नमस्कार, Apka Akhbar के YouTube चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। पहले तो एक सूचना, आप व्यक्तिगत जानकारी आपको देनी है कि मेरा एक इमरजेंसी आई ऑपरेशन हो रहा होना है, आँख का ऑपरेशन होना है और ये मेजर ऑपरेशन होगा, अचानक करवाना पड़ रहा है। तो डॉक्टर का कहना है कि हो सकता है हो सकता है तीन से चार हफ्ते मैं कोई काम ना कर पाऊँ। तो आप लोगों से अनुरोध है कि तीन चार हफ्ते बाद जब लौट कर आऊँ तो भूल न जाइएगा, लौट कर ज़रूर आऊँगा, इसका पक्का विश्वास है। तो अब आज की बात करते हैं, आज के मुद्दे की। आज चलते हैं पूर्वोत्तर के सबसे बड़े राज्य असम की ओर। असम की आबादी आपको मालूम है कि लगभग सवा तीन करोड़ है और उस आबादी 2011 के सेंसस के मुताबिक, और उसमें से 34.2% मुस्लिम आबादी है। देश में जम्मू कश्मीर के बाद सबसे ज़्यादा आबादी का प्रतिशत है असम में, मुस्लिम आबादी का। और ऐसे राज्य में भारतीय जनता पार्टी का एक बार नहीं दो दो बार, और वो भी लगातार पूर्ण बहुमत से सत्ता में आना, ये कोई सामान्य बात नहीं है। अब इस तरह का, इस तरह की घटना होने के बाद, इस तरह की परिघटना के बाद जाहिर है कि कुछ लोगों को परेशानी होगी, कुछ लोग नहीं, बहुत कुछ लोगों को। और जब मैं परेशानी की बात कर रहा हूँ तो केवल मुसलमानों की परेशानी की बात नहीं कर रहा हूँ, उस मुस्लिम मतदाता की बात नहीं कर रहा हूँ जो भाजपा विरोधी है, जो संघ विरोधी है, जो मोदी विरोधी है। मैं उन सभी लोगों की बात कर रहा हूँ जो मोदी, संघ और बीजेपी विरोधी है। उनके मन में ये चिंता की बात है कि इतने बड़े मुस्लिम आबादी वाले राज्य में भारतीय जनता पार्टी कैसे सत्ता में आ गई। उनको ये बात न हज़म हो रही है, न बर्दाश्त हो रही है। तो इसके लिए जो है तरह तरह के नए नए शगुफे छोड़े जा रहे हैं, नई नई बातें की जा रही हैं। और अभी हाल ही में जो घटना हुई है वो आंखें खोलने वाली है और चौंकाने वाली भी है। आपने खबर सुनी होगी, तेईस अक्टूबर को असम के गोलपाड़ा में एक मियाँ म्यूज़ियम बना। और मियाँ आप समझ लीजिए, आमतौर पर बोलचाल में जो है उत्तर भारत में तो सभी मुसलमानों के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन असम में इस शब्द का इस्तेमाल बांग्लादेशी घुसपैठियों या बांग्ला भाषी मुसलमानों के लिए होता है, जो बहुत सम्मान के संदर्भ में नहीं होता है। इसलिए मियाँ म्यूज़ियम का बनना, एक मियाँ म्यूज़ियम बनाया गया। और किसने बनाया? मेहर अली नाम के एक सज्जन ने। मियाँ म्यूज़ियम एक, एक निजी म्यूज़ियम खोला गया, ये कोई सरकारी म्यूज़ियम नहीं था। इन सज्जन ने खोला कहाँ पर? जो प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत उनको मकान मिला था।
उसमें ये म्यूज़ियम खोला और उसमें सामान क्या रखा गया? लुंगी, मछली पकड़ने का सामान, पिथा, जिसको राइस केक, जिसको पिथा कहते हैं असमिया भाषा में, और इसके अलावा हल और कुछ ऐसी चीज़ें जो आजकल इस्तेमाल में नहीं आती। और इसको बताने की कोशिश की गई कि ये मियाँ संस्कृति का प्रतीक है, ये सब चीज़ें। और ये ये सब चीज़ें जो है उन्होंने ये बताने की कोशिश की कि हम बांग्लादेश से ये सब लेकर आए थे, ये हमारी चीज़ें हैं, ये हमारी सांस्कृतिक विरासत है, ये हमारी पहचान है। जब ये इसकी खबर आई, उसके इसका उद्घाटन हो गया, उसके बाद इसकी खबर आई और पूरे प्रदेश में फैल गई। तो उसकी जांच शुरू हुई। जांच करने पर पता चला कि पहली बात तो ये कि बिना किसी इजाज़त के जो है प्रधानमंत्री आवास योजना में इस तरह का म्यूज़ियम तो खोल ही नहीं सकते हैं। खोला उन्होंने। उसके अलावा सरकार से 11 बीघा ज़मीन मांगी और एक और म्यूज़ियम खोलने के लिए, और ये घोषणा की कि पूरे प्रदेश के हर ज़िले में ऐसा म्यूज़ियम खुलेगा। जब इसकी खबर सरकार तक पहुंची तो मुख्यमंत्री himantabiswasarma ने कहा कि उस म्यूज़ियम में जो कुछ है उसमें लुंगी के अलावा उनका कुछ भी नहीं है। वो साबित करें कि ये ये सब उनकी उनकी सांस्कृतिक पहचान है, धरोहर है। उन्होंने कहा कि ये सब असमिया संस्कृति की पहचान है, इनमें से कोई चीज़ जो है वो ये बांग्लादेशी घुसपैठियों की नहीं है। और इतना ही नहीं, जो व्यक्ति अपना घर नहीं बनवा सकता हो, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत घर मिला हो, वो एक प्राइवेट म्यूज़ियम कैसे खोल रहा है? इसकी जांच हुई। उन्होंने कहा कि इसकी जांच होगी कि पैसा कहाँ से आया। कांग्रेस के एक विधायक हैं शर, शर्मन अली, उन्होंने पिछली विधानसभा में इस तरह की विधानसभा में ही मांग की थी कि ये मियाँ म्यूज़ियम खोलने की इजाज़त दे सरकार, मियाँ म्यूज़ियम खोले। इतना ही नहीं, गुवाहाटी में जो सबसे बड़ा कला क्षेत्र है श्रीमंत शंकर देव कला क्षेत्र, उसमें भी मियाँ म्यूज़ियम खोलने की मांग की गई। अब ये मांग समय समय पर होती रही, इसको दरकिनार किया जाता रहा, इस पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता रहा। जब ये म्यूज़ियम खुल गया, प्राइवेट म्यूज़ियम, तब सरकार की आंख खुली, इसकी जांच शुरू हुई। पहले तो उस घर को गिरा दिया गया बुलडोज़र लगाकर। आपको मालूम है कि इससे पहले भी तीन अवैध मदरसे ऐसे असम सरकार गिरा चुकी है। लेकिन इसकी जांच से जो बात सामने आई है वो वो बड़ी चिंता में डालने वाली बात है कि इसका इसकी फंडिंग जो हुई है दो संगठनों से हुई है, और ये ये जो मियाँ म्यूज़ियम के मेहर अली हैं, इनका संबंध इन दोनों संगठनों से है। एक है अलक़ायदा इन इंडियन सब कॉन्टिनेंट और दूसरा है अंसार उल्लाह बांग्ला टीम। ये दोनों आतंकवादी संगठन हैं। ये दोनों संगठन आतंकवादी गतिविधियों को पालते पोसते हैं। इन इनके एजेंट जो है असम में भी हैं, उत्तर पूर्व के दूसरे राज्यों में भी हैं और इनके दो एजेंट, दो या तीन एजेंटों की गिरफ्तारी हुई है। उनसे जो बात निकल कर सामने आई है उससे पता चला कि मेहर अली और इनका संबंध है पहले से, और मेहर अली को इसके लिए दस हज़ार रुपये पहला म्यूज़ियम खोलने के लिए दिया गया था। अब इस बात को समझिए कि इसके पीछे का मकसद क्या है। भारतीय जनता पार्टी ने अपना चुनाव अभियान, खास तौर से पिछली विधानसभा का चुनाव अभियान, उसका मुख्य लक्ष्य, उसका मुख्य जो है वो नारा था, मुख्य जो है वो मुद्दा था भूमिपुत्रों को बांग्लादेशी घुसपैठियों से बचाने का। एनआरसी का मुद्दा लंबे समय से चल रहा है असम में, आपको पता ही है। ये सब कोशिशें हो रही हैं जो लोग चुनावी मैदान में नाकाम रहे, जो जनता की अदालत में जो जिनके पक्ष में फैसला नहीं आया, वो अब जनता की इस मैंडेट को तोड़-फोड़ के जरिए, आतंकवाद के जरिए बदलना चाहते हैं। वो असम में आतंकवाद और हिंसा और, और सांप्रदायिक दंगे फैलाना चाहते हैं। इसके जरिए है कि हिंदू मुस्लिम टकराव हो और इस तरह की सांप्रदायिक घटनाएँ हों जिससे इस सरकार को बदनाम किया जा सके। सरकार के कामकाज पर सवाल उठे, सरकार की कार्यशैली पर सवाल उठे, सर, सरकार की विकास योजनाओं को लेकर सवाल उठे, सरकार की नीतियों को लेकर सवाल उठे, इसमें कोई हर्ज नहीं है। लेकिन सरकार को इस तरह से डीस्टेबलाइज करने की कोशिश, और समझ लीजिए कि ये मामला केवल असम तक का नहीं है, इसमें अंतर्राष्ट्रीय ताकतें शामिल हैं। ये बात उन लोगों को कतई नहीं हजम हो रही है जो मुस्लिम तुष्टिकरण की राजनीति करते थे। उनके उनके ये कल्पना में भी नहीं था कि असम जैसे राज्य में भाजपा की कभी सरकार भी बन सकती है, और अब तो दो दो बार बन चुकी है और स्पष्ट बहुमत से बन चुकी है। ऐसे में सारी कोशिश ये है कि प्रदेश में राजनीतिक अस्थिरता पैदा की जाए, तो आतंकवादियों का सहारा, आतंकवादी संगठनों का सहारा लिया जाए, जो भी हो सकता है वो किया जाए और प्रदेश को दंगों की आग आग में झोंक दिया जाए। और असम में ये कोई नई बात नहीं होगी, असम में इस तरह की घटनाएं कोई नई नहीं होंगी। लेकिन पिछले छः साल से जब से ये सरकार आई है तब से असम में सांप्रदायिक स्थिति नियंत्रण में है, कोई दंगा फसाद नहीं हुआ है, कोई बड़ी ऐसी घटना नहीं हुई है। ये चिंता की बात बन गई है, सबसे ज़्यादा चिंता ये। और दूसरी बात ये है कि इनको डर ये है कि अगर असम में आज हुआ है तो बंगाल में कल हो सकता है, क्योंकि बंगाल में तो मुस्लिम आबादी इससे कम है। तो क्यों क्यों असम में हुआ, क्यों बंगाल में नहीं हो पाया? असम में इसलिए हुआ कि असम के हिंदू एकजुट हो गए, बंगाल में नहीं हो पाया इसलिए कि बंगाल के हिंदू एकजुट नहीं हो पाए। तो मामला कुल ये है कि किसी तरह से हिंदू एकजुटता को तोड़ा जाए।
और उसके उसके लिए ज़रूरी है कि अशांति पैदा की जाए। आजकल पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी जिस तरह की भाषा बोल रही हैं, जिस तरह से उन्होंने चीफ जस्टिस की मौजूदगी में कहा कि लोकतंत्र को बचाइए, इस देश की संस्थाओं को बचाइए। अब कोई भी मुख्यमंत्री या संवैधानिक पद पर बैठा हुआ व्यक्ति चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के सामने पॉलिटिकल भाषण इस तरह का नहीं दे सकता जो ममता बनर्जी ने दिया। ये उनकी हताशा का, डेस्परेशन का संकेत है। उनके हिसाब से फेडरलिज्म खतरे में है। ये वो मुख्यमंत्री बोल रही हैं जो अभी फेडरलिज्म को मजबूत करने वाले कदम अभी जो है, अभी देश भर के गृह मंत्रियों और डीजीपी और होम सेक्रेटरीज की जो बैठक हुई थी उसमें न खुद गई, न अपने डीजीपी को भेजा, न अपने सचिव गृह को भेजा। वो फेडरलिज्म की बात कर रही हैं। तो बंगाल से असम तक कोशिश ये है कि किसी तरह से बड़ी राजनीतिक अराजकता पैदा की जाए, इस, इसको दिखाया जाए कि ये बीजेपी के सत्ता में आने से असम में राजनीतिक परिस्थितियाँ प्रतिकूल हो गई हैं और बीजेपी जब तक सत्ता में रहेगी तब तक स्थिति सामान्य नहीं होगी। तो बंगाल और असम दोनों की राजनीति को जोड़कर देखिए, आज जो असम में हुआ है वो कल बंगाल में होगा, इसकी प्रबल संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। समस्या की जड़ यही है, समस्या की मूल वजह यही है कि जो असम में हुआ है वो बंगाल में ना होने पाए, इसलिए पहले असम को जो है अशांत करो, पहले वहाँ राजनीतिक अस्थिरता पैदा करो। तो आतंकवादी संगठनों के इन्वॉल्वमेंट से ये म्यूज़ियम के बहाने, प्राइवेट म्यूज़ियम के बहाने, ये मियाँ म्यूज़ियम के बहाने जो शुरुआत हुई है, ये आने वाले समय में बड़े खतरे का संकेत है। इसको अगर शुरुआत में ही न रोका गया, जो कोशिश हो रही है, तो ये बड़ा रूप ले सकता है। ये ऐसी भी परिस्थिति पैदा कर सकते हैं कि बात हाथ से बाहर निकल जाए। तो उससे पहले जिस तरह से प्रोएक्टिव है himantabiswasarma की सरकार, मुझे लगता नहीं कि इनके इरादे सफल हो पाएंगे। लेकिन चौकन्ना रहने की ज़रूरत है, क्योंकि तमाम विदेशी और देश के अंदर की बहुत सी ताकतें नहीं चाहती कि ये देश आगे बढ़े, नहीं चाहती कि इस देश में अमन चैन रहे, नहीं चाहती कि इस देश में विकास की गति तेज हो, नहीं चाहती कि भारत का रुतबा बढ़े, नहीं चाहती कि भारत ताकतवर हो। ऐसी ताकतों का मुकाबला करने के लिए लोगों को तैयार रहना चाहिए और मुकाबले का एक ही तरीका है और वो है वोट। वोट के ज़रिए, अपने जनादेश के ज़रिए, मतदान के ज़रिए आप ऐसी ताकतों का मुंहतोड़ जवाब दे सकते हैं। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे। कब मिलेंगे ये अभी बता नहीं सकता। तो आपसे अनुरोध है कि जब भी मिलें इस चैनल को भूलिएगा नहीं, इस चैनल को देखिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।